इसाले तो मैं आपको एक्सप्रेमेंट बताने वाला हूं क्तेल का बोला है इन्होंने प्रूफ किया आपको पता है कि आपको प्रूफ किया है फिर फिल्द मेथट ने टेकनॉलोजी यूज किया है जो सेंट्रिफुगेशन टक्निक होता है देंसिटी के रेजिएंट मेथड वही यूज किया है ठीक है और इन्होंने जो मीडियम में यूज किया है वह है और उसमें भी नैट्रोजन है नैट्रोजन 15 यह बात सब्सक्राइब है अब इनके एक्सप्रिमेंट को मैंने पूला कि इनकी इस्टेप में कमप्लीट होता है इक लेक्सप्रिमेंट के नहीं को समझने के लिए आपको basic बात समझना जरूरी है और वह क्या है वह वा यहां देख जी कि मैंने जिए वह रहएं यदर देखें अब मैं कहा रहा हूं कि यह जो डियन हैं यह जो डियन अलग लग नहीं किस बैसी पेश क्रेंख है आपको पता है डियन में तो निुकॉलिये टाइड होता है नाट्रोजिनस प्योंग में परेमेड़िन वोतब। नाट्रोजिनस प्योंग नाट्रोजन है वह तो एन Myers नेचरमे नेचर में नेट्रोजन का कौन सा एलिमेंट कौन सा आइसोटोप अबलेवल है रिभा नेचर में नेट्रोजन का कौन सा अबलेवल है नेचुरली एन-14 यागर नेचुरली कोई डिये ने बनेगा तुसमें 14 ही जाएगा लेकिन क्या हम अर्टीफिशली लैब में एन 15 डबलब कर सकते है नहीं कर सकते है पड़ते हैं वह रेडियोक्तिविटी में लेकिन याद रहे यह N 15 डेटीफिव नहीं है कारण आपको वाले सर भी पताएंगे और फिजिक्स इजिए अब बात बसती क्या है चलो भाई यह तो समझ में आ आगया यह अब मैं कह रहा हूं तो पूरा स्टेंड काला काला बनाया मतलब इसमें जहां पे भी नैट्रोजन यूज़ वा है डिएने में डिएने दर चैन अप निकलोटाइड जहां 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 भी निकलोटाइड में नैट्रोजन नहीं वह 14 वाला इसलिए मैंने इसको क्या बोला कि भाई ये तो डिनेस लेकिन यह वाला स्ट्रेंट यह वाला है यहां पर यह 15 वाला है और यह भी 15 वाला है यह बात कितनों को समझ में आ गई कि इन तीनों डियों में क्या आंसर है पुल मिला के निकलियोटाइड में जो नैट्रोजन है अंतर उसी का है अब सुनिएगा नभीन बताएगा एन 14 और 15 में कौन भारी कौन हलका यह 14 15 क्या है मास आफ एलिमेंट जो कौन भारी कौन हलका और फिप्टिन भारी तो तुम ही बताओ जो केबल 14 14 से बना होगा डीने जबले सेंडेट वह हलका होगा यह बारी होगा लाइट डीने बोल सकते हो इसको बोलो कि अरे बोलो कि यह नॉर्मल डीन होगा क्योंकि नेचर में तो जनरली 14 वाला ही मिलता है ना इसलिए इसको नॉर्मल डीने भी बुले बताओ बारी वाला कौन होगा एन 14 15 वाला या 15 15 वाला इसमें दोनों ही है यह बनेगा नेचर यह बात कितनों को समझ में अगहात कर लको जली से जली से अब दूसरा मैं बात करता हूं सेंट्रिफिगेशन टेखनीक की मैं बात करता हूं सेंट्रिफिगेशन टेखनीक की यह मैंना लिया एक टेस्ट्यूब ओके यह लोगों को टेस्ट्यूब दिया ठीक है इस टेस्ट्यूब मैंने डाला सुनेगा दांस इस टेस्ट्यूब मै कि आधर रोगा हूं उसजों सब्सेंदेश में ना चौराइड है अब क् Alicia Can't am Keixa लेन मैंने कर्लाइड कि कई वह будем को करता है ये अपने दिफ्रेंट टैंसिटी केुछ हिसाब से इस पूरे टेस्ट्यूम में फैल जाएगा ऐसे और हर जगा उसकी डिफिरेंट डिफिरेंट डेंसिटी होगी है हर जगा उसकी डिफिरेंट डिफिरेंट डेंसिटी होगी यहां पर सबसे कम यहां पर सबसे जादा उससे जादा उससे जादा सबसे जादा सबसे ब कोलोरड का सोल्यूशन मैंने डाल दिया उस टेस्ट की अब मैंने क्या किया तीनों डियनों को एक साथ इसमें डाल दिया है वी इपरीड और लाइट ठीक है अच्छ एक पड़ा अगर मैं सीजेम को राइड यूस नहीं करता और मैं सीजेम को राइड यूज नहीं करता तो कितनों को ऐसा लगता है कि लाइट वाल醬 युपर आ जाता है और हैबी वाला नीचे अरहाठ ईप उसके सबसे बाड़ी वाला नीचे यह वाला बीच में वाला है सबको ऐसा लग रहा है लेकिन ऐसा नहीं होगा पता है क्यों मास में ज़्यादा डिफ्रेंस नहीं है क्या वाला मैंने मास में ज़्यादा डिफ्रेंस नहीं है बहुत ज़्यादा डिफ्रेंस नहीं है बहुत ज़्या आप उमीद लगा के बैठे हो ऐसा नहीं होता है लेकिन अगर आपने सीजम को लड़ाइड यूज कर लिया यह बता रहा हूं सीजम को लड़ाइड का इंपॉर्टेंस तो सीजम को लड़ाइड क्या गरता है वो खुद अपने डेंसिती के इसाब पुरे टेस्टियों में बिखर जाता है तो जो हलका हलका डेंसिती वाला माटरियल है वो अपने लेवल में उसको ट्रैप करके रखता है जो मीडियम वेट का माटरियल है वो मीडियम लेवल में उ करेंगे तब आपको तिरों ये को सपरेट करना इजी है या जब नहीं करेंगे तब है साइब परें है उन्होंने क्या सुने का द्यां से उन्होंने क्या उन्होंने क्याkeeping तो देने डाला तेन्ट्रिफ्यूग किया इसको घुमाया अदम तगड़ा अदम घुमाया गुमाने से क्या हुआ मिक्सर पुड़ा मिल गया अब उनको क्या करना है सप्रेट करना कुछ नहीं भी या घुमाने के बाद यही तो हुआ है कि सीजेम कुल रड़ा पुड़ा जबिल तो यहां पर कुछ दीन आपको जमावा देखेगा कि यहां पर कुछ देने यहां पर जमावा देखेगा और कुछ दिन गया उतबर कि अब का आपर पोरिशण है जहाओ से आपको क्या लगता है यहां कhone सा दीन होगा याइभवी या हैब сказала कि यहां बीच में है यह पूरा इसे घुमा के छोड़ा उसके बाद नीचे में सबसे नीचे यह है और यह हम यह एक यह है मिला कि जब आप यूज करोगे और आपको टेस्ट हुँ में डियने का बैंड दिखेगा आप समझ यह यहां पर वह फोटिन फिफिप्टीन वाला है और यहां पर जो फिप्टीन-फिफ्टीन वाला किता हो वाथ समय में आगे जल्ली से जली से यहांट अगर किसी कोई और दाउट है जल्ली से पूछेए है है चलिए ठीक है तो अब आगे हम आपको बताते हैं क्या अब आगे आपको बताते हैं एक्स्प्रिमेंट यह वाला अगर बताते हैं कर इग्स्प्रिमेंट में सबसे पहरा क्या किया कि इन्होंने क्या किया उन्यान व?!? टैक क क bh कि नीनन इसके पास ये ने कासा है छाय और मद उसके पास ये नहीं सैन्स पास नां मेल इन्हों है यहां प्लिया कल्चर मीडियम इडिस इसकल्चर मीडियम इन इसलिए लृद टो सेंटरिस यूगेशन की यह चैसे लिग एक तो थे चल्चरी है। मिडियम है इस कल्चर मिडियम में बता आप सब कुछ जालोगे बैक्टिरिया के ग्रोथ के लिए डालोगे कि ने डालोगे जब यह बैक्टिरिया इसमें डालोगे तो इसमें नैट्रोजन भी डालोगे कि ने डालोगे इसमें उन्होंने क्या किया इस कल्चर मिडियम में मिक है अब बताओ रिवा जर्इभ आया होगा नो बैक्टरिया जब एक टिर्फिकेट करेगा बाइन्य कजड़ो जभिया बैक टिरी अपने में डाला आ गया या व्टरियवे लोग शीः आप तो वो अपना DNA Replication कब करेगा पहले या बाद पहले तो यह उसका DNA माल जो ठीक है वो तो मैंने एच्छा करने स्वाम में इसको DNA Replication करना होगा तो अपना दोनों स्टेंड खोलेगा के ने खोलेगा दली बोलो खोलेगा ने जी तो यह बैक्टरिया का माल लो मैंने DNA बनाया इ तो पता वो दोनों स्टेंड कौन सा होगा दली बोलो रिभा तो इनके सामने नया चेन बनेगा वो फोर्टीन वाला होगा इसके सामने इसके तक बेक्टरिया को टाइम लगा कितना 20 मिनत कि ना टाइम लगा है ट्रविस मिनिट लगा है बैक्तिरिया अपना इक लाए अपना नंबर भरा लेता है बीस मिनिट में वस्ट एक मिनट रुजाओ हां तो बैक्तिरिया अपने नंबर भरा लेता है बीस मेट में यह बात इंपर रखेगा हाँ अब बताई कि अब मुझे एक बात बताई अभी जो यह वाला बैक्टिरिया था यह नॉर्मल बैक्टिरिया था उससे अभी यह जो जो दिया दोनो बैक्टरिया के अंदर एख जबात कान सा चाहे और वह आख जो प्लेगा यह तो आ पहले तो अपने रोट यह दोनों इन अलग बैक्टरिया में चला हुए चला गया हुए गया मसफर निंद मानते हुए बात यह बरकिनों को समझ मारी है हां तक राकेजिए जल्ली से तो 20 मिट के बाद तो सीन कुछ ऐसा हुआ होगा लेकिन अगर मैं छोड़ू इसको अगले जनरेशन के लिए तो अगले जनरेशन के बात क्या होगा यह वाला भी खोलेगा अपने आपको यह वाला भी अपने आपको खोलेगा अपने आपको और यह वाला भी खोलेगा जोती बताओ यह चारो इस टेंड अब अगले जनरेशन के लिए पुराना है या नया इस टेंड यह तो नहीं पता है यह दोनों यह जब पहला पहली बार बैक्टरिया डिवाइड कि आपने डियने को यह वाला दो दोने इस टेंड था खाला वाला वो नया था यह पुराना था वो पुराना था तो उसके समने नया वाला कॉन सा इस टिन बना 14 यह 15 आइस देखके तो बोलो कम सकम जली से आवाजम सब्सक्राइब तो यह गवाले के सामने वह कुपटीन आप 15 बना 15 बना तो वह तो जो लो आड़ टेडिया के अंदर उसका पार्ट बन गया ठीक है अब ये बैक्टरिया चारा डिवाइड काने के लिए उसने अपने शिंद को खुला इसने अपने दोने शिंद को खुला एडो को ताला वला N15, N14. और बुलूवाला N15 ये इस वाले बैक्टरिया का है इस भी खोला एं 15 और एं 14 तो यह बैक्रिया ने इस बैक्रिया व एन श्णांट है किला उल्स पुराना श्णट ला ऑलल्डयन्यू है थे थे भी तों नंग Souls McKaug तो बेक्टेरिया नाया बनेगा अभी जब नाया बेक्टरीय बनेगा जब देटने reset हो जायेगा। जब रेपलिकेसन हो जाएगा बानरी वैति अधिधिस समगोसिति के बाद है तो इसके लिए वह Soleil 15 15 15 15 और 15 अब दो से कितना बेक्टेरिया हो गया जाली बोलो चार देटों के पास है विए कितनों के पास लाइट और कितनों के पास है ब्रह ढूंत है आर दो के पास और दो के पास यह जैसे यह इस वीच वाले को भी आ हैं है अब ने बताओ नहीं बोलना आ रहा है इसको बताओ सब्सक्राइब नहीं है तर प्योर है अग्दम सब्सक्राइब नहीं है देखो यह है यह है और यह भी है और यह है बोलो क्या बोल रहे हो नहीं यहां पर दोनों के साथ है अगले 20 मिट के बाद फिर से सब अपना रेप्लिकेशन करेगा बोलो एक बात बताओ नया जो भी स्टेंड बनेगा सबी लोग अपना अपना अंसर सबी लोग आंसर बताना चैट सक्षन में नया जो भी स्टेंड बनेगा वह एन 14 वाला होग यह एन 15 वाला होगा नया जो भी बनेगा मीडियम में अगर मैंने 15 ले लिया मैंने उन्होंने लिया मिसेल संस्टेंड नया जो भी बनेगा हुआ इन 14 होगा यह इन 15 होगा जल्दी बताओ सब लोग चैट कि जल्दी बाखी लोग का हात निचलता है गया अरे बाखी लोग का हात निचलता है कि यह अंसर नहीं आता है आपका आवाज कट रहा है अवाज कट रहा है अवेटी के ज़रीर रुख ज़ाए रुख ज़ाए एक मैट आप पुर दॉख ज़ाए एक मैट अब ठीक है ने अभी हां बताई ये तभी लोग बोल रहे हैं आच्छा जोती बोले ये बहुत जोती को तो क्या बोले हम एको बात बता जोती जब मीडियम में 15 है तो नाया डियने बनने के लिए नैट्रोजन कहां से आता है मीडियम से या कहां से तो मीडियम में 14 है नहीं तो नाया इस्टेंड हमेशा जो बनेगा वह 14 होगा कि 15 होगा वह 15 होगा तो तुम तो बहुत बोल रहे हो तुका मार दे तो वह 15 होगा सार हां वेज़रोगा-ाय जब लेगा तो तुम ब्लेंगा मैं यह बोल नहीं बोल नहीं बोलोगा नया एस्ट्रेंड जो हमई को खांश सितीन होगा अधर मुजव का प्टीं होगा को फटीन होगा कि तो आप संव Ro sedan को गौर की कितREY तो एक समय ऐसा होगा कि कुछ ही समय बाद धीरे-धिरे ब्लू वाले डियेने का नंबर बरता सला जागा एकुल है कितनों कोई बात समझ में आ गई कुछी समय के बाद लगवाग असी मिनिट के बाद ब्लू वाला का मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ ने जोती बात समझ में आ रहा है कि मिने चूरी क्या यह सरारा नया वाला जो भी स्टेंड बनेगा वह अगर बुलू वाला होगा मतलब एंफिटीन वाला होगा तो जब-जब यह काला वाला खुले या बलू वाला खुले उसका सामने आना दो बलू वाला यह अभी आप सीन देखिए कि अगले 20 मेंट बाद म क्या है कि यह और यह जब भी खुलेका तो बुलू वाला आना है और यह जब खुलेगा इसके साथ तो बुलू वाला यह आना है तो जडिरे दरलू वाला की नहीं तो बताइए एक समय ऐसा होगा कि नहीं after many generation कि हर DNA में most of the DNA में खाली 15-15-15 होगा जब जाके इस test tube के अंदर बहुत साले e-coli बन चुके होंगे after many generation after many generation अब उसको अप्चा किजिए पूरे e-coli को गला दीजिए कि और उसका कर देजिए कि आप सेंट्रिस्यूगेशन करने के बाद मुझे जूती ही बताएगी कि बैंड कहां बनेगा अब अपर मिडिल या लूर बैंड कहां बनेगा सर्फ सारे का अलग अलग बनेगा ना जो है विदियने रहेगा और पिर अबेडियने दो ही रहेगा है मिस्टा अब देख लीज़ना आफ्टर मेनी जनरेशन भी है में दो ही रहेगा है मिस्टा तो कहां बनेगा अपर में मैंमे मिडिल में या लॉर में यहां पर बनेुट में बनेगा अ यहां ऑनको बहुति ना पढ सेंट्रूर्ट कि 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 यह तो है फिफ्प्टिन वाला है मतलब कि यह हैवी वाला है हाँ मेडियम में दोगों हैविट डिये ने भी है मगर किदर चला गया पता नहीं चला जो ही को नहीं है अब इसको नहीं बना लिया एक बेस ठीक है वो समझ गए इस टाइब से अगर करेंगे न तो हमको एन 15 वाला बैक्टिरिया मिल जाएगा इस पूरे एक्सप्रिमेंट को उन्होंने रिपीट किया रिपीट करने के वाद इस वार उन्होंने बैक्टिरिया को मारा नहीं तारे उन्होंने समझ गए कि ऐसा काम करने पर मुझे एन 15 वाला बैक्टिरिया मिलने वाला है तो समझ गए कि अगर मैं इस तरीके से करूं तो मुझे लास्ट में टेस्ट्यू में जो बैक्टिरिया मिलेगा वह कौन मिलेगा एन 15 वाला मिलेगा वह समझ गए इस बास को आप भी माई symptom ने क्या सब्सक्राइब करें इस बोलते तो यह सब्सक्राइब मलव के टेस्ट मैं में मिडियम लिए उन्होंने यह मिडियम कल्चर मिडियम इस बार कल्चर मिडियम उन्होंने NS4CL लिया ओके Amonium chloride लिया लेकिन दूसरेих step से उन्होंने N-15 लेना छोड़ दिया N-14 लेना इस टाकिया मीडियम में कल्चर मीडियम में लेकिन E-coli जो इस बार उन्होंने डाला क्या डाला इसमें केवल और केवल क्या था एन 15 और एन 15 वह वाला लिया और डाल दिया उन्होंने उसको मिडियम ठीक है अब मुझे जोती बताएगी जोती अपना माइक तब तक आफ नहीं करोगे जब तक हम नहीं बोलेगे ठीक है मैं कॉन इस अब बताओ इसको में डाला बीस में क्या होने वाला इस वीस में अपना अपना सबसे पहले बेक्टरिय अपना इस तो यह दोनों इस पराना वाला जो कौन एन 14 ने 15 जली बोलो अब इसके सामने जो स्टेंड बनेगा नाट्रोजन कहां से आएगा उसके लिए है मीडियाम से आएगा में जाना इतरोजन हा नहीं सठेप में नहीं वालती के जो रिश्टेंड बने लिए digo स्मय ken को फॉटीं हो गा फॉटी मोगा फॉटीन हो इस वाले में भी यह में है यह रहा है यह यह हाइब्रिड है यह वह रहा है यह भी में इतना ही होगा इसे आगे भी खाने पर जागा भी स्मेट में कि इससे आगे भी बढ़ेघा वाई कि बढ़ेगा बैच मेरा कंसंटरेशन बढराइए दूँगा ड़ाइवार उन्ट वरेगा ठीकल मैं ने काई कई जो 20 मिनट्वाड पर गउड़ कि जे 20 मिनट बोला 20 मिट में कहानी से आगे नहीं बड़ेगा मैंने एक्षा समय ने दिया इसको उन्होंने माना परेंटल इकोल है हाँ इसको नोने मारा परेंटल इकोल है मतलब यह परेंटल लिए ने पहला इस टेप उनका है ही यही डवलपमेंट और यहां परेंटल लिए ने कैसा है जल्ली बोलो जल्ली बोलो है कि यहां है कि यहां बनेंट समय दिया तो यहां पर दोनों यहां बने होंगे और यहां मिसमेट का समय दिया मिसमेब के यह उन्होंगों के ऊसनु सारें किसैसर कलेहं पर ज्याद सारें पंद्रा पंद्रा ओलें सारें तो सबहीन ये अपना डिपिजन किया होगा बास्केद्र किजन इस तोड़ी है कि ये वाला बैक्टेरिया बोलेगा तुम पहले डिविजन कर लो तब हम करेंगी है इसे हरव धिया को मिविए मिला से हर एको ना बैक्टेरिया बैक्टेरिया इस अपना नमबर डबल करेंगा और यहां डाला गया हर बेक्तिर्या, second step में heavy DNA रखता है, और यहाँ पर second step में यही है parental E. coli, parental DNA रखता है, ठीक है, तो बताओ रिभा, यहां पे जितने भी E. coli मिले होंगे, डबल हो गए होंगे तो यह सभी इकोला है फर्स्ट जेनरेशन के माने जाएंगे या सकेंड जेनरेशन के माने जाएंगे फर्स्ट जेनरेशन के माने जाएंगे यह बच्चों के विसमें कॉमन डाउट होता है अच्छा बता रहें कि कि यह पेरेंट है एक पेरेंट से खंदान स्टार्ट होगा है पहले पेरेंट तो आ जाए यह लगों ।f पर फ्रफ फरस्ट जनेरेशन खाज आने के लिए समय लेगगा 20 लेटो अब बतां फ्रस्ट कि अभी यहां पर कितने परसेंट डिन हैब रिचे अ और कितने परसेंट डियें यहां पर अभी हैवी या लाइट होंगे यह बताओ रिभा यहां पर दुनेगा यहां पेंदेफ परशंट कर साथ है और यहां पर क्या होगा फिर्स जनरेशन है कि तडिवीड और हैब्रीड है यह है और यह वरीड है इन दोनों का रेशियो आएगा यहां वन इस टी एवन 50-50 परसेंट होगा सब्सक्राइब जल्दी से जल्दी से पहले जो भी किये उसको हमने इस टेप ही अलग माना वह फर्स्ट इस टेप का नाम ही मैं डाल देता हूं यहां लोग फर्स्ट इस टेप का नाम ही है सब्सक्राइब और इसको मैंने किया ही है और यह पूरा बना लिया मैंने और इसको जो सब्सक्राइब और यहां पर जो आप यह देख रहे हो यह है यह पर सब्सक्राइब और आते हैं थर्ड इस्टेप में उन्होंने क्या किया देखिए इस सब्सक्राइब की इसिवाले टेस्टउब को देख रहो इसी वाले टेस्टउब को छोड़ दिया और बिस इनेट और देगे तो चलिए इस वाले टेस्टउबstar छोडिये तो बताईये जोती इस वाले टेस्टि में कौन सा बैक्टिरी आप सब्सक्राइब परेंटल ते प्रस जेनरेशन फर्स जनरेशन है इसमें दिने का सा जली बोले आ तब लिए दिने इसमें 14 एन 15 मतलब कैसा नाम बोलियो इसका आइब रीट तो आप यहां पर लिखेंगे यहां पर लिखेंगे 50% क्या है एवी है हां इस वाले का बनाओ तो डेंसिटी ग्रेडियंट से ने इस वाले का डेंसिटी ग्रेडियंट से बनाओ सब्सक्राइं व है पहले है timing आसरी की की बनाओं यहां मिलुक्व और यहां फे पहले हाँ तो यह बंट मिन स हुल है तो दुसरे को लाइट बोलाना होगा यह वाला देखिए यहां से बना यह अड़े सुनिये पहला जेनरेशन में यहां से यह सारा यह बना ऐसा तो यहां पर 50% हैबरीड और 50% हैवी कहां से आएगा यहां तो आल हैबरीड होगा ना जी तो यह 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 यहां लाइड यह बनाये तो है देख लो नहीं है यहां पर कितना को समझ में यह बात मिश्टेक होगा लिखने में 100% है यह एगा और बैंड केवाल एक ही आएगा बिच में एगा इंटर्मीडियट बैंड इंटने लोग समझ गया तो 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 नवीन इस मिटिंग का दो मिनट है ठीक है ताइम हो गया सारे लाट नेक्स्ट क्लास में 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 सब्सक्राइब के फर्स नेक्स के वह एक बार जल्ली से रिव्यू कराऊंगा और इसके बाद थर्ड लेके इस पर बेस्ट कोशन करेंगा ठीक है समय नहीं है जल्ली से वन टू थरी क्लिक यह तो ले चुके थे आप इसका लेजिए वन टू थरी क्लिक कि थर्ड स्टेप कल करेंगे कि थर्ड स्टेप कल करेंगे एंसी आटी में अगर आपको पढ़ना है बता रहा हूं कि पेज नंबर 104 पर लिखा होगा रेप्लिकेशन अगर बस इसी परियाग्राफ को पढ़ना और कुछ नहीं बागी कल बताएंगे ठीक है बागे कल बताएंगे फर्स्ट और सेकेंड रिवाइज करा देंगे और हम बढ़ेंगे थर्ड स्टेप पर उस पर बेस्ट कोशन करेंगा ठीक है यहां तक किसी को कई डाउट है एक मैठ है जली बूलिए जोती एन डाउट नवीन रिवा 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 चलिए कल मिलिए और कल हम बात करते हैं थर्ड स्टेप का और कल डियने रेप्लिकेशन को सेमी के अर्वेटी मोड़ बाला बात हम खतम कर लेंगे और उस पर बेस्ट नुमेरिकल भी कर लेंगे और बहुत अच्छे च कर बाला